नमस्ते दोस्तों, आज हम जानेंगे, समझेंगे कि इस कोरोना महामारी से क्यों नहीं डरे। जी हाँ, इस महामारी से डरने की हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो डर फैला है ये एक भ्रम है, मिथ्या है। ये डर क्यों फैला है? क्योंकि इसके बारे में हमें सही जानकारी नहीं मिलती है। इसके बारे में जो जानकारी मिलती है वह कहाँ से मिलती है? टीवी मीडिया से हमें मिलती है। टीवी मीडिया से जो माहिती मिलती है, इन्फॉर्मेशंस मिलती है, वह अधूरी होती है, पूरी नहीं होती है। उसका हम सही आकलन नहीं कर पाते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा डर फैला है। हकीकत में इतना ज़्यादा डरने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों, कैसे, यह हम अच्छी तरह समझते हैं। आइए देखें।
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO उसकी वेबसाइट से भारत की आज की सिचुएशन क्या है यह देखें। ये देखें, जून सात 2020 को WHO के रिपोर्ट के अनुसार भारत में यानी इंडिया में टोटल दो लाख पच्चीस हज़ार छः सौ सत्तावन केस कोरोना पॉजिटिव कंफर्म है और अभी तक छः हज़ार छः सौ बयालीस लोगों की डेथ मृत्यु हो चुकी है। तो यह सवा दो लाख लोगों में साढ़े छः हज़ार लोगों का मृत्यु दर डेथ रेट तीन टका से भी कम है। यानी कि अगर सौ लोगों को है तो केवल तीन लोग की मौत होगी। अब देखो, भारत की टोटल पॉपुलेशन है 130 करोड़ और कितने लोगों के टेस्ट अभी तक हो चुके हैं? 40 लाख लोगों के केवल। इसका मतलब जो है वह बहुत इम्पोर्टेंट है। कोरोना का डर भगाने के लिए ध्यान से समझिए। अगर 40 लाख लोगों का टेस्ट किया है, उसमें से 2 लाख अगर पॉजिटिव पाए गए हैं, इसका मतलब 4 करोड़ लोगों का करेंगे तो 20 लाख लोग होते। अगर 40 करोड़ लोगों का टेस्ट करते तो 2 करोड़ लोग, और पूरे देश के अगर 130 करोड़ लोगों का करते तो 5 करोड़ लोगों को पॉजिटिव हो सकता था। अब इस 5 करोड़ लोगों में से डेथ कितनी हुई है? 6600। तो देखा जाए तो एक्चुअल डेथ रेट 0.01% ओनली है। तो डर तो यहीं पे ख़त्म हो जाता है। इससे ज़्यादा मौत तो भारत में हर साल रोड एक्सीडेंट पे होती है। हर साल डेढ़ लाख से भी ज़्यादा लोगों की मौत रोड एक्सीडेंट से होती है। इसलिए मीडिया में जो आता है कि अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा, एक दिन में सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पाए गए, यह सब भ्रम है।
सरकार टेस्टिंग के अंक भी बढ़ा रही है, जो पॉजिटिव आने वाले के अंक भी ज़्यादा आते हैं। इसलिए डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर हाँ, सावधानी ज़रूर रखनी है। गवर्नमेंट ने जो भी कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन दी है उसका पालन ज़रूर करना है। डरना क्यों नहीं, उसका दूसरा भी एक कारण है, क्योंकि अभी जो कोरोना पैनिक है उससे कई ज़्यादा गुना डर जिस चीज़ का होना चाहिए वह है अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी। सुना है कि तेरह करोड़ लोग अनएम्प्लॉयमेंट हो गए हैं। इसका मतलब बहुत भयंकर है। ये सभी लोग जिनके पास नौकरी नहीं है वह अपने खर्चे कम कर देंगे, कपड़े नहीं खरीद सकेंगे, खिलौने नहीं ले सकेंगे, शौक की चीज़ें नहीं ले सकेंगे। ट्रैवल्स एंड टूरिज्म को तो भूल ही जाओ, सभी चीज़ों की डिमांड कम हो जाएगी। डिमांड कम होगी तो सप्लाई भी कम हो जाएगी। सप्लाई कम करेंगे तो फिर से अनएम्प्लॉयमेंट होगा, लोगों को नौकरी से फिर से निकालेंगे। ऐसा पूरा लूप बनता जाएगा। ऐसे ही रिसेशन आता है, ऐसे ही मंदी आती है। भारत की इकोनॉमी को इस स्थिति के कारण बहुत झटका लगा है, पाँच से दस साल पीछे चली गई है, जिसको डर के कारण और बढ़ाना नहीं है। सभी लोगों के मन से डर निकलेगा तभी फिर से धंधे रोजगार चालू होंगे, फिर से खरीदियाँ होगी और हम इस स्थिति से बाहर निकल पाएंगे। इसलिए डरे नहीं। आप बोलेंगे कि कोरोना की वैक्सीन नहीं है, तो ऐसे तो सर्दी जुकाम की भी कोई दवा नहीं है, फिर भी हमारा शरीर उसको ठीक करता है ना। अपना शरीर उसे सर्दी जुकाम को खुद क्योर करता है। अपने शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाएं, डरने की जगह योगा करें, योग करें, इम्यूनिटी बढ़ाएं और टीवी पे न्यूज़ देखना बंद कर दे। TV media पे जो न्यूज़ दिखाते हैं उसके अनुसार अभी तक चालीस लाख लोगों की टेस्टिंग हो गई है एक सौ तीस करोड़ में से। अपने देश में रोज़ की एक लाख टेस्टिंग होती है, तो एक महीने में कितनी होगी? तीस लाख। एक साल में कि, कितनी टेस्टिंग होगी? तीन करोड़ साठ लाख। पूरे सभी एक सौ तीस करोड़ लोगों की टेस्टिंग के लिए लगभग छत्तीस साल लगेंगे। अगर टेस्टिंग की स्पीड डबल की जाए तो अभी अट्ठारह साल लगेंगे। तब तक तो हम इस वायरस को भूल भी चुके होंगे या इस वायरस के साथ जीना भी सीख लेंगे। तो क्यों ना अभी सीख लें। अभी हमें यही करना है। ये एक वायरस है जिसके साथ ही हमें कैसे रहना है, कैसे जीना है, वह सीख लेंगे। डरने की ज़रूरत है ही नहीं। बस इतनी सी बात के साथ आज्ञा लेता हूँ। जागृत रहिए, सुरक्षित रहिए, खुद से ज़्यादा दूसरों की चिंता करें, हमेशा मास्क लगाकर घूमें। धन्यवाद। Thank you, all the best. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।